हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं AMIT TALDA, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो ये वीडियो में हम पूरा क्लैरिफिकेशन देखेंगे, पूरा नॉलेज लेंगे अबाउट DENOVO। काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम जा रही है, DENOVO क्या है, कैसे करते हैं, कब करते हैं, क्यों करते हैं, मुझे DENOVO कराने की ज़रूरत है या नहीं है। बहुत सारे सवाल उनके मन में चल रहे हैं फॉर दिसंबर 22 एग्जाम्स, और ये दोनों के लिए है, CS EXECUTIVE students के लिए भी है, CS PROFESSIONAL students के लिए भी है। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट कि DENOVO क्या है। DENOVO is just basically a facility given by ICSI कि अगर आपका इनिशियल वैलिडिटी पीरियड, जो आपके कोर्स का इनिशियल वैलिडिटी पीरियड है, जो एग्जीक्यूटिव के रजिस्ट्रेशन के वक्त आपको मिलता है, जो एग्जीक्यूटिव के रजिस्ट्रेशन के वक्त आपको मिलता है फाइव इयर्स का, फाइव इयर्स का वैलिडिटी पीरियड आपको मिलता है, which is inclusive of executive as well as professional, which is inclusive of executive as well as professional, दोनों मिला के फाइव इयर्स आपको दिए जाते हैं और फाइव इयर्स में आपको ये कोर्स कंप्लीट करना होता है नॉर्मली। बट अगर आप फाइव इयर्स में एग्जीक्यूटिव एंड प्रोफेशनल दोनों नहीं कर पाए, then you can increase your validity by another five years. You can increase your validity by another five years, which is called as DENOVO. तो DENOVO is just an extension of your validity of CS course, और वो जो वैलिडिटी है ये दोनों के लिए चाहिए होती है। एग्जीक्यूटिव आप कर रहे हो, एग्जीक्यूटिव कंप्लीट नहीं हुआ है, still you need the validity. अगर आप प्रोफेशनल पहुंच गए, आपका प्रोफेशनल कंप्लीट नहीं हुआ है, still you need the validity. Clear है? तो जो बच्चे एग्जीक्यूटिव में हैं और उनका रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो रहा है, तो भैया आपका प्रोफेशनल अभी भी बाकी है, तो आपको DENOVO तो वैसे भी करवाना है। तो ज्यादा दिमाग न लगाएं कि सर मेरा अभी एग्जाम है, ये फॉर्म भर लेता, फिर मैं हो सकता है एग्जीक्यूटिव पास हो जाऊं, तो भी आपको DENOVO कराना ही पड़ेगा। आज नहीं कराना पड़ेगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, जब भी आपको प्रोफेशनल का रजिस्ट्रेशन कराना होगा, आपको बिना DENOVO आप प्रोफेशनल का रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाओगे। प्रोफेशनल के रजिस्ट्रेशन से आपको वैलिडिटी नहीं मिलती। ठीक है, तो कंसेप्ट क्लियर कर लो कि सर हम आगे तो प्रोफेशनल का रजिस्ट्रेशन कराएंगे, बारह हजार भरने वाले, उससे वैलिडिटी नहीं मिलती। Validity is different and course, जो प्रोफेशनल कोर्स है उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो अलग है, उससे वैलिडिटी आपको नहीं मिलती। मतलब जो अभी एग्जीक्यूटिव में है भैया, आपको प्रोफेशनल में, मतलब आपको DENOVO कराना ही है, क्योंकि आपका अभी भी प्रोफेशनल बाकी है, आपका ट्रेनिंग बाकी है, आपका बहुत कुछ बाकी है। तो आपका कोर्स का वैलिडिटी हमेशा होना चाहिए, तभी आप कोर्स को कंटिन्यू कर सकते हो। तो जो एग्जीक्यूटिव के बच्चे हैं जिनका एक्सपायर हो रहा है रजिस्ट्रेशन, प्लीज मत सोचो, प्लीज दिमाग मत लगाओ, आपको वैसे भी DENOVO कराना ही है। यस, एक्सेप्शनल केस है, आपका पैसा अरेंज नहीं हो पा रहा है, तो अलग बात है, तो आप सोच सकते हो। बट अगर आप टू थाउजेंड रुपीज अफोर्ड कर सकते हो, प्लीज जबरदस्ती दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आपको आगे चल के भी DENOVO कराना ही पड़ेगा, ठीक है। प्रोफेशनल से, कोर्स के रजिस्ट्रेशन से आपको वैलिडिटी नहीं मिलती, ठीक है। तो ऐसा है, तो इसलिए मैं ज़्यादा उसमें गाइडेंस नहीं दे रहा हूँ कि कब एक्सपायर हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सब मैं ज़्यादा उसमें आपको नहीं बताऊंगा। आपको रजिस्ट्रेशन DENOVO मतलब कराना ही है। अब कब करा सकते हैं? जैसे ही वो एक्सपायर हो जाता है उसके नेक्स्ट डे से कभी भी आप फिर करवा सकते हो। जब तक वो एक्सपायर नहीं होता उसके पहले आप DENOVO नहीं करा सकते, अप्लाई ही नहीं कर पाओगे। तो the day it expires from the immediately next day आप कभी भी DENOVO करवा सकते हो। कितना पैसा लगेगा सर? टू थाउजेंड रुपीज। कितनी वैलिडिटी मिलेगी सर? पूरे पांच साल from the date of payment, पांच साल आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे सर। उसके बाद फिर क्या होगा? फिर दो हजार भर देना। अगर फिर नेक्स्ट फाइव इयर्स में आपका नहीं हो रहा है, आप फिर से DENOVO करा सकते हो, फिर से टू थाउजेंड भरो, फिर से फाइव इयर्स आपको वैलिडिटी मिल जाएगी। तो आपको सिर्फ दो दो हजार रुपए वैलिडिटी के लिए देने होते हैं फॉर फाइव इयर्स, ठीक है। अब कब कराना है मैंने आपको बता दिया। फिर है कैसे करना है सर, अगर मेरा एक्सपायर हो रहा है रजिस्ट्रेशन, मुझे DENOVO कराना है तो मैं कैसे करूं, ठीक है। तो बस आपको अपने स्मैश आईडी में जाना है, स्मैश आईडी में लॉगिन करना है, उसमें मॉड्यूल का ऑप्शन होता है, ठीक है, अलग अलग ऑप्शंस होते हैं, आपको पता होगा। उसमें मॉड्यूल में जाना है, उसमें ड्रॉप डाउन आएगा, मॉड्यूल के ड्रॉप डाउन में स्टूडेंट सर्विसेज में जाना है और स्टूडेंट सर्विसेज में आपको ऑप्शन मिलेगा apply for DENOVO, apply for DENOVO, ठीक है। और जैसे आप DENOVO अप्लाई करोगे सारे वो डिटेल्स जो भी आएंगे, प्रोसीड टू पेमेंट, आप पेमेंट गेटवे पे जाओगे, पेमेंट कर दो और सब ट्रांजैक्शन आईडी और रिक्वेस्ट आईडी आपका सब जनरेट हो जाएगा और सब कुछ आप कर सकते हो, ठीक है। क्लियर है क्या? अब इसको अपडेट होने में हो सकता है दो चार दिन लग जाएं, पेमेंट के तुरंत कुछ सेकंड बाद आपकी इच्छा होगी कि नहीं अपडेट हो जाए, तो आप इंडिया में रहते हो, भूलना मत, ठीक है। तो दो चार दिन पांच दिन आपको लग सकते हैं। और अगर आपको एग्जाम फॉर्म भरना है तो ये सब ट्रांजेक्शन में दो चार दिन का गैप लगता है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा इंपेशेंट नहीं होना है, सर मैंने तो पैसा भर दिया है, प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, दो चार दिन तो लगेंगे, ठीक है। तो उतना पेशेंस रखना है, ठीक है। चलो, तो ये प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया कि आपको कहां जाना है, ठीक है। स्मैश आईडी में जाना है, स्मैश आईडी में लॉगिन करना है अपने आईडी पासवर्ड से, और उसमें मॉड्यूल में जाना है, मॉड्यूल में जाके स्टूडेंट सर्विस में जाना है, स्टूडेंट सर्विस में जाके अप्लाई फॉर DENOVO में जाना है, और सीधे सब भरा हुआ रहता है, सब भरा हुआ रहता है, आपको कुछ भरना नहीं होता है, सीधे पेमेंट करना है, ठीक है, सिर्फ पेमेंट करना है और कुछ भी इसमें करना नहीं होता है, ठीक है। क्लियर है क्या?
अब आपको DENOVO का क्या इंपॉर्टेंस है कि अभी जब आपको एग्जाम फॉर्म भरना है उस वक्त आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड होना चाहिए। सपोज आपका 25 सितंबर के पहले या 10 अक्टूबर के पहले आपका रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो रहा है और आपने वो डेट तक पे मतलब फॉर्म ही नहीं भरा, तो फिर आपको पहले DENOVO करना पड़ेगा, ठीक है, DENOVO करना पड़ेगा। अब फिर आप घाई गड़बड़ एकदम एंड मोमेंट पे DENOVO कराओगे, फिर आपकी इच्छा होगी नहीं मेरा कुछ सेकंड में ही DENOVO हो जाए, फिर मेरा फॉर्म भी एक्सेप्ट हो जाए, तो गलती आपकी है, ठीक है। बिफोर हैंड ही या तो फॉर्म भर दो, बिफोर हैंड ही या तो फॉर्म भर दो। अगर आपका रजिस्ट्रेशन आज वैलिड है, एग्जाम फॉर्म की डेट चालू है, आप अभी भी एग्जाम फॉर्म भर सकते हो। प्री एग्जाम देके फटाफट निपटाओ, ओडीओपी निपटाओ, सब निपटाओ, एग्जाम फॉर्म भर दो। क्लियर है? प्रोफेशनल वालों को ओडीओपी अप्लाई नहीं होता, ठीक है, क्लैरिफाई कर दूं फिर और मेरे से पूछोगे। ओडीओपी सिर्फ एग्जीक्यूटिव स्टूडेंट्स को अप्लाई होता है, वन टाइम वो करना होता है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है? तो अगर आपका रजिस्ट्रेशन अक्टूबर में एक्सपायर हो रहा है, नवंबर में हो रहा है, दिसंबर में हो रहा है, जनवरी में हो रहा है, मार्च में हो रहा है, फेब में हो रहा है, उससे आपके दिसंबर 22 एग्जाम को अफेक्ट नहीं होगा, आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। काफ़ी बच्चे भी पूछ रहे हैं जनवरी में सर मेरा हो रहा है तो रिजल्ट तो फरवरी में आता है, आ जाएगा रिजल्ट। एग्जाम ये जो आपका वैलिडिटी होता है ना, ये सिर्फ फॉर्म भरने तक चेक किया जाता है कि अगर दिसंबर 22 का फॉर्म भरते वक्त आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड था तो बस आपका एग्जाम के लिए आप हमेशा एलिजिबल रहोगे, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। भले सब्सिक्वेंटली आपका बाद में अक्टूबर नवंबर दिसंबर में कभी भी एक्सपायर हो जाता है तो उससे आपके रिजल्ट पे कोई इंपैक्ट नहीं होता। रिजल्ट पास होने के बाद जब आप प्रोफेशनल का रजिस्ट्रेशन कराओगे या फेल हो गए फिर से एग्जाम फॉर्म भरना है, तब फिर आपको DENOVO करना ही पड़ेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है बात? सारे सिनेरियोज मैंने बता दिए कि अभी आपका एक्सपायर हो रहा है तो आप DENOVO अभी करवा लो और फॉर्म भर लो। अगर आपका फॉर्म भरने के बाद एक्सपायर हो रहा है तो फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है, अभी अभी भी कर सकते हो। अभी अगर नवंबर में एक्सपायर हो रहा है, एक्सपायर होने के बाद करवा लो DENOVO, पैसे हैं अगर तो करवा लो ना, निपटा लो। दिसंबर में हो रहा है, जनवरी में हो रहा है, फरवरी में हो रहा है, इस पीरियड में कभी भी एक्सपायर हो रहा है, आप अभी DENOVO नहीं कराओ तो भी चल जाएगा। दिसंबर 22 एग्जाम दे पाओगे, एडमिट कार्ड आ जाएगा, रिजल्ट भी आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है? अगर आपका फॉर्म भर चुका है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद कभी भी वैलिडिटी एक्सपायर होगी तो आपको दिसंबर 22 एग्जाम्स के लिए दिक्कत नहीं होगी, फिर आपको आगे चल के DENOVO कराना पड़ेगा, ठीक है। स्टिल DENOVO कराना पड़ेगा क्योंकि आपका प्रोफेशनल बाकी है, आपका ट्रेनिंग अभी भी बाकी है और उसके लिए आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड होना जरूरी है, ठीक है। I hope मैंने सारी बातें बता दी हैं और काफी बातें रिपीट भी कर दी हैं और I hope अब मुझे कमेंट्स में जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
तो ये मैं लिंक दे देता हूँ, ठीक है, सारी जो चीज़ें लिखी हैं इसकी लिंक दे देता हूँ, मेरी वेबसाइट का लिंक है, ये लिंक पे जाके आप थोड़ा सा खुद भी पढ़ लो अगर आपको दिक्कत हो रही होगी तो, ठीक है, पूरा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। और आप एग्जीक्यूटिव या प्रोफेशनल लेवल पे हो, आई कैन एक्सपेक्ट कि आप थोड़ा बहुत पढ़ोगे, थोड़ी बहुत मेहनत करोगे, ठीक है, क्योंकि आपको आगे सीएस बनना है, सीएस की तरह काम करना है, तो आदत डाल लो, ठीक है। चलो, thank you so much, I hope आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अच्छे से वीडियो देख लेना, एक बार में नहीं समझ में आए दूसरी बार देखना, कोई दिक्कत नहीं है, एक और बार देख लेना। हर सिचुएशन मैंने कवर कर ली है, हर चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो बता दी है, ठीक है। चलो, और कुछ मेरे को याद आ नहीं रहा, ठीक है, वैलिडिटी सब बता दी, फीस बता दी, प्रोसीजर बता दिया, सब कुछ मेरे हिसाब से बता दिया है, ठीक है। चलो, thank you so much. Do like the video अगर आपको इन्फॉर्मेशन लगा हो, आपको हेल्प किया हो और आप चाहते हो कि आपके दोस्तों तक भी ये पहुंचे, do like the video and subscribe my channel. बहुत सारे ऐसे जो बर्निंग इश्यूज होते हैं CS students के, मैं I tend to make videos on that, और आपको बहुत हेल्पफुल होगा अगर आप चैनल सब्सक्राइब कर लोगे, आपको सीधे नोटिफिकेशंस आते जाएंगे मेरे सारे वीडियोस के और आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। Thank you so much.